Hello everyone, myself Hemant Tumre स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो आपको प्रोवाइड करता है फुल क्वालिटी कंटेंट। और ये नहीं कि दो चार चैप्टर्स, पूरा कंटेंट प्रोवाइड करेगा। और इस बार जो सीबीएसई ने कुछ कंटेंट्स को रिलीज, अ, डिलीट कर दिया है वो भी आपको प्रोवाइड करने वाला है, क्योंकि वो कहां पर यूज होने वाला है सर? कॉम्पिटेटिव एग्जाम, जेई और नीट में। तो आपको सब कुछ दिया जाएगा सर विद क्वालिटी, और वो भी बिल्कुल फ्री। ठीक है, तो सर अपन कहां तक थे, वहां से गाड़ी ले आते। रदरफोर्ड के बारे में बात चल रही थी। रदरफोर्ड ने बहुत इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट दे चुका था जिसका नाम था गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट या फिर अल्फा स्कैटरिंग पार्टिकल एक्सपेरिमेंट। बताया था, एकदम स्टेज पे आए थे, मैंने कहा था, और बढ़िया सबके सामने बात रखी थी और सब लोग चुपचाप सुन रहे थे, क्योंकि भैया यहां पर बात चल रही थी एक्सपेरिमेंट के साथ, यहां पर बात चल रही थी एविडेंस के साथ। ये नहीं था कि वो थॉमसन खा रहे थे तरबूज और कह दिया तरबूज के तरह है, है ना, क्रिसमस में प्लम पुडिंग केक खाया और कह दिया प्लम पुडिंग केक की तरह है। तो ऐसी बातें नहीं थी इसके अंदर। तो हमने कहा था ठीक है सर, और कई सारी मैंने आपको उसके वार्तालाप बताए थे कि क्या-क्या उसकी अच्छाइयां थी, क्या-क्या चीजें थी। फिर मैंने कहा था कि आखिरी में उनने एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मासेस पे भी काफी बातें करी थी। एटॉमिक नंबर क्या होता है, एटॉमिक मासेस क्या होता है, एटॉमिक नंबर को अपन को अगर कभी निकालना है तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स देख लो, या एटॉमिक मासेस को निकालना हो तो it is a sum of number of proton plus number of neutrons, है ना। इस तरीके की मैंने आपसे बातें करी थी और फिर आगे चल के और भी बातें थी, इसलिए मैंने कहा था कि सर अभी ड्रॉबैक नहीं बताऊंगा, अगली क्लास के अगली क्लास में, मतलब आज आप जो देख रहे हैं उसमें ड्रॉबैक नहीं है, कल जो 8 बजे मिलेगा उसमें ड्रॉबैक मिलेंगे कि कौन रदरफोर्ड को पकड़ के नीचे खींचता है कि चल चल हो गया, अब तेरी गलतियां मैं बताता हूं, क्योंकि आप जानते हो एक के बाद एक हीरो आता ही रहता है मार्केट में, है ना। तो वैसे ही थॉमसन के बाद, सॉरी रदरफोर्ड के बाद कोई और आने वाला है, उसकी कहानी कल रात को 8 बजे खुलेगी। लेकिन आज क्या था और रदरफोर्ड ने क्या बातें कही थी, तो आज मैं आपको 4 टर्म्स पढ़ाने वाला हूं, isotopes, isobars, isotones और आइसोइलेक्ट्रॉन्स। ये क्या स्पीशीज होते हैं, ये क्या होते हैं, ये आज अपन बात करेंगे। और इसके लिए एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास समझना बहुत जरूरी था, जो अपन ने कल समझ लिया था, कोई दिक्कत की बात नहीं आई थी। ठीक है, चलिए तो चालू करते हैं अपन सबसे पहले अपना isotopes. लेकिन आइसोटोप से पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि सर मैंने आपको बताया था atomic mass, sorry atomic number बताया था, जिसको डिनोट करते थे अपन Z से, which is always equal to number of protons कहा था, और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के बराबर भी होता है अगर आपका एटम इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है तो। लेकिन मैंने कहा न्यूट्रल हो चाहे ना हो, लेकिन यह हमेशा सही है कि एटॉमिक नंबर किसके बराबर होगा, नंबर ऑफ प्रोटॉन। तो यही याद रखो ना सर, क्यों झमेला पाड़ना है, एक ही रखो अच्छी रखो, ठीक है, इसलिए एक ही डेफिनेशन याद रखो और सटीक याद रखो। ठीक है, चलो फिर आता है सर एटॉमिक मास, जिसको डिनोट करते हैं अपन ए से। किससे करते हैं? ए से। तो मैंने कहा था ये सम होता है। क्या होता है सर? सम होता है। Number of, number of protons plus number of neutrons. ये कहा था मैंने कि सर कभी भी आपको अगर एटॉमिक नंबर निकालना है which is denoted by Z, it is always equal to number of protons, and atomic mass which is equal to, which is denoted by A, which is always equal to the sum of number of protons plus number of neutrons. ठीक है, कोई दिक्कत की बात तो नहीं। तो प्रोटॉन का नंबर जो रहेगा उसको प्लस कर दीजिए आप भैया किससे, न्यूट्रॉन के नंबर से, और आपको मिल जाएगा क्या, एटॉमिक मास। क्या मिल जाएगा सर? Atomic mass. क्या दिक्कत की बात थी इसमें, कितना सिंपल था। फिर मैंने आपको एक चीज और बताई थी कि सर एक्स मान लो, मान लीजिए आपका कोई एलिमेंट है, उसका सिंबल है एक्स, तो भैया जो ए होता है एटॉमिक मास, ये हमेशा यहां लिखा जाता है, और जो आपका एटॉमिक नंबर होता है वो हमेशा यहां लिखा जाता है जेड। इस तरीके से आप किसी भी एलिमेंट को शो करते हो उसके एटॉमिक मासेस के साथ और एटॉमिक नंबर के साथ। एटॉमिक नंबर हमेशा नीचे, एटॉमिक मास हमेशा ऊपर, और साथ ही साथ उसका सिंबल, जैसे for an example sodium, sodium का एटॉमिक नंबर कितना होता है सर? 11, और उसका एटॉमिक मास कितना होता है? 23। तो इस तरीके से डिनोशन दिया जाता है किसी भी एलिमेंट का। ये आपको पता होना चाहिए सर, ये बहुत छोटी-छोटी बातें हैं। आप लोग से जब पेपर में कभी पूछ लेता है ना, ये क्वेश्चन दे देता है और पूछता है नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स बताओ, सर आ जाता है एक नंबर में, अपन को लगता है इतना हल्का क्वेश्चन देगा और पेपर में आ जाता है, कहता है एक नंबर का क्वेश्चन है, बताइए इसमें नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने होंगे। तो सर बहुत ईजी क्वेश्चन है। क्यों ईजी क्वेश्चन है? क्योंकि हम जानते हैं इसके अंदर एटॉमिक मास कितना दिख रहा है, एटॉमिक मास कितना दिख रहा है 23, which is equal to number of protons plus number of neutrons. यही होगा क्या नहीं होगा? होगा। फिर हम जानते हैं कि एटॉमिक नंबर कितना है सर, एटॉमिक नंबर दिया हुआ है 11, जो कि होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स के बराबर, मतलब P plus की वैल्यू कितनी मिल गई, 11 मिल गई, तो यहाँ 11 रख दीजिए, तो क्या हो जाएगा 23 इक्वल्स टू 11 प्लस एन not, तो एन नॉट मतलब न्यूट्रॉन्स, न्यूट्रॉन्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी 23 माइनस 11 करो, कितना आ जाएगा 12। तो ये क्वेश्चंस कभी-कभी फंस जाते हैं आपके, फिर आप लोग सोचते हो अरे यार क्या था, काश पढ़ लेते, काश देख लेते, काश मिल लेते, काश उससे मिलके आ जाते, तो ये सब दिक्कतें बाद में आती। तो इसीलिए आपको पता होना चाहिए बीच में क्या होता है सिंबल, नीचे होता है एटॉमिक नंबर और ऊपर क्या होता है एटॉमिक मास। सर देखो एक सिंपल सी बात है, बड़ी चीज कौन सी है, एटॉमिक मास ना, तो उसको ऊपर रख दो भाई, बड़ा दबदबा है सर, दबदबा है तो कहां बैठेगा? ऊपर बैठेगा, सर पे बैठेगा। और जो छोटा आदमी है वो ग्राउंड टू अर्थ नीचे बैठेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसलिए जो छोटा आदमी कौन रहेगा? एटॉमिक नंबर हमेशा कम होता है एटॉमिक मास से, हमेशा याद रखिए। तो इसलिए एटॉमिक नंबर नीचे और एटॉमिक मास ऊपर, दबदबा कायम रहना चाहिए, इसलिए बड़े वाले को ऊपर रख दो, छोटे वाले को नीचे रख दो। तो ये चीज आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए थी और I think इस पर अपनी बात हो भी गई थी, कोई दिक्कत तो नहीं? पक्का? इसको एक बार नोट डाउन कर लो, फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं। जल्दी करो नोट डाउन। हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो आगे बढ़ते हैं सर। अब आते हैं अपन isotopes पे। किस पे आते हैं सर? Isotopes पे, कि isotopes है क्या। ठीक है सर, पढ़ते हैं एक बार डेफिनेशन देखते हैं, मजा आ जाएगा। अच्छा सर, पहले तो आइसो का मतलब क्या होता है सर वो देख लेते हैं। सर आइसो का मतलब होता है सेम। क्या होता है सर? सेम। Isotopes का मतलब ऐसे एटम जिनका एटॉमिक नंबर सेम होगा लेकिन उसका एटॉमिक मास डिफरेंट होगा। क्या बोला मैंने? समझना, अच्छे से समझना। Isotopes are the atoms which have same atomic number but different atomic mass. और सेम एटॉमिक नंबर है इसीलिए इसको नाम दिया गया isotopes. क्या नाम दिया गया सर? Isotopes. अब देखिए, these are the atoms that have the same atomic number but different atomic masses. मतलब ऐसा व्यक्ति जिसका, मान लीजिए आप ऐसा करते हैं, एक एलिमेंट ले लिया, क्या ले लिया? एक एलिमेंट, उसी के तीन अलग अलग एटम्स हैं, उसी के तीन अलग अलग एलिमेंट्स एटम्स है सॉरी, ठीक है। एक एटम ये रहा, ठीक है, एक एटम ये रहा और एक एटम ये रहा, दिख रहा है? अब एक ही एलिमेंट के तीनों एटम है, that means in तीनों का एटॉमिक नंबर तो सेम होगा सर। क्या सेम होगा सर इसका? एटॉमिक नंबर क्या होने वाला है? एटॉमिक नंबर क्या होगा सर? सेम होगा, क्योंकि तीनों के एक ही एलिमेंट का एटम है तो भैया एटॉमिक नंबर क्या होगा? सेम होगा। लेकिन जो इनका एटॉमिक मास होता है सर, क्या होता है सर? एटॉमिक मास वो होता है डिफरेंट। क्या होता है सर? एटॉमिक मास डिफरेंट होता है, ठीक है। क्यों? एटॉमिक नंबर सेम होने का मतलब इनके अंदर नंबर ऑफ प्रोटॉन सेम होंगे। पक्की बात है क्या नहीं? खुद सोचो ना, खुद सोचो। अगर इसका जो एटॉमिक नंबर है वही एटॉमिक नंबर इसका है और वही एटॉमिक नंबर इसका है, तो तीनों का एटॉमिक नंबर सेम है। और जब एटॉमिक नंबर सेम है तो एटॉमिक नंबर क्या होता है? Number of proton. That means इसके अंदर जो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है और इसके अंदर जो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है और इसके अंदर जो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है वो कैसे हैं? सेम है। कैसे है सर? सेम है। तो मैंने कहा ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मतलब अपन ये मान सकते हैं कि इसके प्रोटॉन को मैं लिख लेता हूं P plus, इसके प्रोटॉन को भी लिख लेता हूं P plus और इसके प्रोटॉन को भी क्या लिख लेता हूं? P plus. मतलब तीनों के नंबर ऑफ प्रोटॉन्स क्या है? सेम है।
तो भैया प्रोटॉन क्या है? सेम है। हमने कहा ठीक है। अच्छा सर प्रोटॉन क्यों सेम है? क्योंकि सर इनका एटॉमिक नंबर सेम है, क्योंकि एक ही एलिमेंट के अलग-अलग तीन एटम्स हैं। अच्छा सर एक ही एलिमेंट के तीन अलग-अलग एटम कैसे, ये मैं अभी बताऊंगा, लेकिन अभी समझो तीनों का एटॉमिक नंबर सेम है तो तीनों के प्रोटॉन भी कैसे होंगे? सेम होंगे। लेकिन सर इनका जो एटॉमिक मास है वो तो डिफरेंट है। That means what? Atomic mass क्या होता है सर? सर एटॉमिक मास मतलब ऐसा लिख दो सर, एटॉमिक मास को लिख दो ए वन, तो इसका एटॉमिक मास क्या है सर? ए वन, इसका एटॉमिक मास क्या है सर? ए टू, और इसका एटॉमिक मास क्या है सर? ए थ्री। तीनों के अलग है, क्यों? क्योंकि एटॉमिक मास क्या होता है sir? Sum of proton plus neutron. क्या होता है sir? Sum of proton plus neutron, मतलब यहां आएगा P plus N zero, यही होता है ना। एटॉमिक मास क्या होता है? Sum of proton plus neutron. ये भी वही होगा, ये भी वही होगा, होगा क्या नहीं होगा? बस तो ये भी हो जाएगा P plus N zero और ये भी हो जाएगा P plus N zero. अच्छा न्यूट्रॉन के ऊपर कोई चार्ज नहीं होता इसलिए अपन N से बताते हैं, ठीक है, लेकिन मास होता है। प्रोटॉन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है। अब बात समझना सर, सर तीनों में प्रोटॉन तो सेम था, मतलब सर तीनों में प्रोटॉन सेम था, मतलब ये वैल्यू तो सेम है, ये वैल्यू तो सेम है, लेकिन फिर भी अगर एटॉमिक नंबर चेंज है that means कि न्यूट्रॉन जो है, कौन सर? ये न्यूट्रॉन जो है, ये सर ये न्यूट्रॉन जो है वो डिफरेंट है, वो क्या है? डिफरेंट है। बात समझ पा रहे हैं? मतलब isotopes को आप एक तरीके से और डिफाइन कर सकते हो, isotopes are the atoms, देखो ऐसा लिखो, isotopes are the atoms that have, that have same number of protons. इनका क्या है? प्रोटॉन्स कैसे हैं? सेम है। क्यों? क्योंकि भैया इनका एटॉमिक नंबर सेम है, but, but different, different, but different number of neutrons. ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो isotopes को अपन ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं कि isotopes वो होते हैं, ऐसे एटम्स होते हैं एक ही एलिमेंट के कि जिनका नंबर ऑफ प्रोटॉन्स तो सेम है लेकिन नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स अलग है। क्या अलग है सर? Number of neutrons. और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स अलग है तो उनका मास नंबर भी अलग होगा, और अगर प्रोटॉन सेम है तो नंबर, एटॉमिक नंबर भी कैसा होगा? सेम होगा। तो बिल्कुल सिंपल सी बात थी। अब मैं इसका एग्जांपल दूंगा, लेकिन पहले ये डेफिनेशन नोट डाउन कर लो, ठीक है। और ये वाली डेफिनेशन भी लिखो, ये डेफिनेशन भी लिखो, दोनों सेम है, लेकिन ज्यादातर चांसेस है ये लिखोगे तो ज्यादा बढ़िया है, ठीक है, ये लिखोगे तो ज्यादा बढ़िया है, ठीक है। और इसका एग्जांपल अभी देने वाला हूं, पहले फटाक से स्क्रीनशॉट लो फिर आगे देखते हैं, जल्दी करो।
हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो अब देखो मैं एग्जांपल दिखाता हूं, कितना बढ़िया एग्जांपल। ये देखिए सर, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन मार्केट में तीन तरीके से पाए जाते हैं सर। पहला हाइड्रोजन होता है प्रोटियम, दूसरा हाइड्रोजन होता है ड्यूटेरियम और तीसरा हाइड्रोजन होता है ट्रिटियम। मतलब तीनों हाइड्रोजन ही है, मतलब तीनों हाइड्रोजन एलिमेंट एक ही है, लेकिन तीन डिफरेंट एटम्स है। ये एक अलग तरीके का, ये एक अलग तरीके का, ये एक अलग तरीके का। ये नॉर्मल हाइड्रोजन है जिस पे आप बात करते हो, जिस पे आप सारी रिएक्शंस करवाते हो, जो नॉर्मल वाटर में पाया जाता है। फिर आपने सुना होगा ना हैवी वाटर, सुना है क्या नहीं सुना है? उसमें डी टू ओ लिखते हो, ड्यूटेरियम, तो वो ये होता है। और जो ट्रिटियम है वो इसका रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है, किसका? हाइड्रोजन का। ठीक है, आप जरा ध्यान से देखो तो ये देखिए हाइड्रोजन को कैसा बताया है, वन वन, मतलब हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर भी वन है और एटॉमिक मास भी क्या है, वन है। लेकिन इसको देखिए, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन है लेकिन एटॉमिक मास कितना है, टू है। इधर देखिए हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना है, वन है, लेकिन एटॉमिक मास कितना है, तीन है। तो देखिए तीनों में एटॉमिक नंबर सेम है लेकिन एटॉमिक मास क्या है, डिफरेंट है। इसीलिए इन तीनों को एक दूसरे का isotopes कहा जाता है। क्या कहा जाता है सर? तीनों का isotopes. तो यह बात हमेशा याद रखना है, ऐसे एटम्स जिनका मास नंबर डिफरेंट हो लेकिन एटॉमिक नंबर सेम हो तो उनको अपन क्या नाम देंगे, isotopes. क्या नाम देंगे, isotopes. और हमने जो डेफिनेशन बनाई वो भी सही है, नंबर ऑफ प्रोटॉन सेम है बट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स अलग है, है ना। अब जरा एक और बात समझिए, देखिए जरा एक बनाते हैं, मान लो ये एक एटम ले लेते हैं, यहां पर प्रोटॉन लिख लेते हैं, ठीक है। Proton is equal to already proton किसके बराबर भी होता है, अपने Z के बराबर भी होता है, ठीक है, जिसको अपन एटॉमिक नंबर कहते हैं, ठीक है। फिर यहां ले लेते हैं अपन एटॉमिक मास ए, जो किसके बराबर होता है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, होता है क्या नहीं होता। और यहां पर अपन न्यूट्रॉन ले लेते हैं, क्या ले लेते हैं, न्यूट्रॉन ले लेते हैं। अब देखिए आपके पास कितने एटम्स हैं, तीन एटम्स हैं। कौन से तीन सर, यही तीनों। पहला लेते हैं हाइड्रोजन वन वन वाला, और फिर लेते हैं हाइड्रोजन वन टू वाला, फिर लेते हैं हाइड्रोजन वन थ्री वाला। कोई दिक्कत यहां तक? चलो अब मुझे आप लोग बताएंगे सर इन हाइड्रोजन में, ये इस वाले हाइड्रोजन में कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं? तो भैया नंबर ऑफ प्रोटॉन क्या होता है, उसका एटॉमिक नंबर। देखिए सर इसका एटॉमिक नंबर तो वन है, that means इसके नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हैं, वन है। सर इसका भी एटॉमिक नंबर वन है, that means इसका भी नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हैं, वन है। सर इसका भी तो नंबर ऑफ एटॉमिक नंबर वन है, तो इसके भी नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हैं, वन है। मतलब तीनों केसेस में नंबर ऑफ प्रोटॉन कैसे हैं, सेम, और एटॉमिक नंबर भी कैसा है सर, सेम। अब आते हैं मास नंबर पे। इसका मास नंबर कितना दिया हुआ है, देखिए ऊपर वन।
इसका मास नंबर कितना हुआ देखिए सर टू, और इसका मास नंबर कितना दिया हुआ है थ्री। तो आप देखिए सर, ऐसे एटम्स जिनका एटॉमिक नंबर सेम होता है और मास नंबर डिफरेंट होता है, इसी को तो नाम दिया था सर isotopes. अब मुझे निकालना है सर न्यूट्रॉन्स। क्या निकालना है? न्यूट्रॉन्स। तो सर समझिए जरा, बहुत इजी चीज बताऊंगा इसमें। अपन ने पढ़ा था एटॉमिक मास इक्वल्स टू क्या होता है, number of proton plus number of neutron. पढ़ाया था क्या नहीं पढ़ाया था? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। पढ़ाया था सर, पढ़ाया था। तो एटॉमिक मास को किससे डिनोट करते हैं सर? ए से। और number of proton which is also equal to atomic number बोल सकते हैं क्या नहीं? तो इधर पे मैं जेड मान लेता हूं, क्या मान लेता हूं? जेड। और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन को एन जीरो, किससे? N zero. तो सर अगर न्यूट्रॉन निकालना है तो ए माइनस जेड कर दो ना, मतलब अगर न्यूट्रॉन निकालना है तो क्या कर दो, ए माइनस जेड कर दो। कर सकते हैं क्या नहीं? मींस ये जो न्यूट्रॉन है इसमें क्या करिए, ए माइनस जेड कर दीजिए। क्या कर दीजिए? ए माइनस जेड। तो आपको मिल जाएंगे क्या सर? न्यूट्रॉन्स मिल जाएंगे। मैंने कहा ठीक है सर, करिए जरी, ये रहा ए, ये रहा जेड, यही होता है ना जेड, देखो ना, तो वन माइनस वन कितना जाएगा? जीरो। मतलब सर प्रोटियम के अंदर कोई भी न्यूट्रॉन पाया नहीं जाता। तो देखो ना सर, उसके न्यूक्लियस में क्या लिखा है? उसके न्यूक्लियस में सिर्फ पी लिखा है, मतलब there is no neutrons in the nucleus of protium. Protium के अंदर एक भी न्यूट्रॉन नहीं है। इधर आओ, टू माइनस वन यही होगा ना, ए माइनस जेड, तो कितना आएगा? वन। That means second वाला ड्यूटेरियम के अंदर एक न्यूट्रॉन है। तो आइए ना, ये देखिए, यही न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर एक प्रोटॉन है, है क्या? हाँ सर एक प्रोटॉन तो है, एक न्यूट्रॉन है, हाँ सर एक न्यूट्रॉन है। और इसी को वन प्लस वन कर देंगे तो क्या जाएगा उसका एटॉमिक मास, जो कि क्या हो गया? टू। आगे आइए सर, थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा? टू। That means इसके अंदर न्यूट्रॉन कितने हैं? दो हैं। इधर देखिए, एक प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन, इसीलिए इसका मास नंबर कितना है सर? तीन है। कितना है सर? तीन, क्योंकि हमने बोला था सब एक individually one U one U one U होता है, टोटल हो जाएगा थ्री you, तो मास नंबर हो गया थ्री। तो समझ में आ रहा है, सबके अंदर अगर आप देखें तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स बदल रहे हैं लेकिन प्रोटॉन्स रिमेन्स सेम। तो इसको कहते हैं सर isotopes. क्या कहते हैं सर इनको? isotopes. तो ये बताने का तरीका था जो मेरे को आपको बताना बहुत जरूरी था। एक स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बात करते हैं। जल्दी लो, जल्दी। हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं? बढ़े आगे, पक्का? चलो, ऐसे और भी एग्जांपल्स होते हैं सर। कार्बन का भी अगर आप देखें तो कार्बन के भी दो isotopes होते हैं, एक होता है सिक्स ट्वेल्व, एक होता है सिक्स फोर्टीन। मतलब देखिए दोनों कार्बन के एटॉमिक नंबर सेम है लेकिन मास नंबर क्या है? डिफरेंट। या ये भी बोलते हो दोनों के नंबर ऑफ प्रोटॉन सेम है लेकिन नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स क्या है? डिफरेंट। इनको कहेंगे isotopes. ये दो isotopes हैं किसके? कार्बन के। ऐसे में अगर क्लोरीन की बात करूं तो क्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है?
17, तो इसका एक होता है 35 और एक होता है 37। तो देखिए same atomic number but different atomic masses, मतलब इनका एटॉमिक नंबर क्या है, सेम है, बट एटॉमिक मासेस कैसा है, डिफरेंट है। और जब एटॉमिक नंबर सेम है तो नंबर ऑफ प्रोटॉन भी सेम होंगे, लेकिन अगर एटॉमिक मास सेम नहीं है that means number of neutron different होंगे। ठीक है, तो देख रहे हो एक ही चीज अपने रंग बदल रही है। तो ऐसी दुनिया में बहुत सारी चीजें होती हैं जो अपने अपने समय के साथ रंग बदलते हैं। आज एलिमेंट को भी देख लिया, बाकी आप लाइफ में देखते ही रहते हो, है ना, बहुत सारी चीजें रंग बदलती हैं। तो ठीक है, कोई दिक्कत की बात। ये था अपना isotopes, कोई प्रॉब्लम यहां तक? इन दोनों को और लिखेंगे, फिर आगे बढ़ते हो। नेक्स्ट वाला टर्म आता है isobars. कौन आ रहा है? Isobars. फटाफट इसका स्क्रीनशॉट और लो, जल्दी नोट डाउन करेंगे। चलिए हो गया नोट डाउन, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। चलो आगे आते हैं हम जल्दी फटाफट। नेक्स्ट सर, नेक्स्ट क्या है जल्दी देखेंगे। Isobars, सर अब ये क्या है? Isotopes तो चलिए आपने समझा दिया, अब isobars क्या है ये देख लेते हैं। अच्छा बार देख के ज्यादा खुश मत हो जाओ, है ना, हाँ, नहीं नहीं नहीं, isobars प्रेशर की यूनिट भी होती थी, ठीक है, ओके। तो isobars क्या होता है सर, अब ये समझना है। तो मैंने कहा ठीक है देखो अभी समझाते हैं। दो एटम ले लो, अलग अलग एटम, एक से नहीं सर, अलग अलग ले रहे हैं इस बार, हाँ बिल्कुल अलग, ये एटम अलग, ये एटम अलग। तो सर दोनों एटम अलग हो गए तो भैया इनका तो एटॉमिक नंबर भी अलग होगा। मैंने कहा हाँ बिल्कुल, इसको मान लेते हैं एटम एक्स, इसको मान लेते हैं एटम वाई, इसको क्या मान लेते हैं एटम एक्स, इसको क्या मान लेते हैं एटम वाई, दोनों डिफरेंट एलिमेंट्स के हैं। तो ठीक है सर, सर इसका बताइए क्या होगा। तो मैंने कहा इसका अपन एटॉमिक मास और एटॉमिक नंबर लिखते हैं। एटॉमिक नंबर किससे लिखा जाता है, जेड से, और एटॉमिक मास किससे लिखा जाता है, ए से। हमने कहा ठीक है, इसका भी लिख लेते हैं सर। मैंने कहा ओके लिखो। तो इसका जो एटॉमिक नंबर था, अब वो नंबर तो बदल गया होगा सर, इसको मान लेते हैं Z1। अगर आपने इसके एटॉमिक नंबर को Z से डिफाइन किया है तो इसके एटॉमिक नंबर को अपन ने Z dash से मान लिया। क्यों? क्योंकि सर दोनों एलिमेंट अलग है, और एलिमेंट अगर अलग है तो उनका एटॉमिक नंबर भी अलग होगा, क्योंकि एटॉमिक नंबर जो होता है वो एलिमेंट की आइडेंटिटी होती है। तो इसीलिए इसका एटॉमिक नंबर क्या है, अलग है, लेकिन लेकिन इसका मास नंबर सेम है। हैं? मतलब सर ये उसका उल्टा है। हाँ बिल्कुल, ऐसे एटम जिनका जिनका एटॉमिक नंबर कैसा हो, डिफरेंट, लेकिन एटॉमिक मास कैसा हो सर, सेम, उनको कहते हैं अपन isobars. क्या कहते हैं सर? Isobars. अब जरा एक बार डेफिनेशन देखो, आओ जरा। These are the atoms that have the same mass number but different atomic number. यही तो मैंने बोला, दो अलग अलग एलिमेंट थे, उनके एटम्स लिए, तो भैया जाहिर सी बात है उनके एटॉमिक नंबर तो डिफरेंट होंगे, क्योंकि atomic number is the identity of the atom. लेकिन उनका मास क्या निकला? सेम निकला। सर मास कैसा निकल गया? सर सेम निकल के आ गया। तो मैंने कहा ठीक है सर, फिर कोई दिक्कत की बात ही नहीं। क्या सर ऐसे एग्जाम्पल्स होते हैं? वाकई में होते हैं? हाँ बिल्कुल होते हैं। मैं आपको एग्जाम्पल्स ही बताने वाला हूं अभी, ठीक है। एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, डेफिनेशन का स्क्रीनशॉट लेंगे और फिर मैं आपको बताता हूं एग्जाम्पल क्या है। जल्दी जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी एकदम फटाफट। हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो अब देखो सर, आप जानते हो किसको जानते हो? आर्गन को जानते हो? हाँ हाँ सर जानते हैं, बढ़िया, आर्गन बहुत मजेदार चीज है, रेडियो एक्टिव तो बिल्कुल नहीं है, इनर्ट गैसेस है। क्या है सर? इनर्ट गैसेस, मतलब किसी से रिएक्ट नहीं करता, बहुत मस्त मौला इंसान है। मैंने कहा अच्छा, मैंने कहा इतना कुछ पता है तो और कुछ बता दो। कहते हैं क्या? मैंने कहा एटॉमिक नंबर बताओ। कहता है हाँ सर पता है ना, 18। मैंने कहा एटॉमिक मास बताओ। उन्होंने कहा हाँ पता है ना सर, 40। मैंने कहा ओके चलो कुछ तो आता है। कहता सर हल्के में ले रहे थे क्या? मैंने कहा नहीं हल्के हल्के में नहीं ले रहे, एक और ले लो, कैल्शियम ले लो। क्या ले लो सर? कैल्शियम। कैल्शियम का अगर मैं बात करूं एटॉमिक नंबर कितना होता है सर? बिल्कुल इजी है, अब भी बता देता हूं, अब भी बताता हूं सर, अब भी 20। मैंने कहा मास नंबर बताओ। उन्होंने कहा सर बिल्कुल 40। अब जरा देखो सर, एक आर्गन है इनर्ट गैसेस मार्केट में, कैल्शियम है ग्रुप नंबर 2 का, मतलब थोड़ा रिएक्टिव मेटल में ही आ जाता है, इतना भी ज्यादा रिएक्टिव नहीं है लेकिन थोड़ा रिएक्टिव मेटल में तो फिर भी है। ये बिल्कुल नहीं, मस्त मौला इंसान बात ही नहीं करता किसी से, कहता है आने का नहीं मेरे आसपास, और ये तो जिससे चाहे रिएक्ट करने की कोशिश करने में लगे रहते हैं। तो आप देख रहे हैं दोनों एकदम विपरीत हैं, दोनों एकदम अलग अलग हैं। एक मिलता है ग्रुप नंबर 2 में, एक मिलता है ग्रुप 18 में, बात समझ पा रहे हैं? लेकिन और दोनों का अगर आप देखें तो भैया एटॉमिक नंबर भी अलग है जो होना था, क्योंकि atomic number is the identity of the element. But but अगर आप ध्यान दें, क्या ध्यान देना है सर? मैंने कहा देखो ना, ध्यान दो कि अगर आप कंपेयर करें उनके मासेस को तो दोनों के मासेस कैसे हैं सर? सेम है। दोनों के मासेस कैसे हैं सर? सेम है। तो मैंने कहा ठीक है सर, मतलब सर मास का सेम होना और एटॉमिक नंबर का अलग होना, इसी को कहते हैं isobars. क्या कहते हैं सर इनको? Isobars. बात समझ पा रहे हैं? क्या कहेंगे इनको? Isobars. ठीक है, एक चीज जरूर समझिएगा, ये जो एटॉमिक नंबर होता है, इसको मैं बार बार आपको बता चुका हूं कि atomic number means number of protons, number of protons. मतलब इसके लिए आप ये लाइन भी लिख सकते हो कि isobars में नंबर ऑफ प्रोटॉन कभी भी सेम नहीं होते, क्योंकि एटॉमिक नंबर अगर अलग है तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी कैसे होंगे? अलग होंगे। लेकिन और अगर आपसे मैं पूछूं मास नंबर क्या होता है, तो मास नंबर होता है सम ऑफ प्रोटॉन्स प्लस, हाँ क्या लिख रहा हूं मैं भी, Sum of protons plus neutrons, ठीक है। ये क्या होता है अपना एटॉमिक मास और ये क्या होता है अपना एटॉमिक नंबर। तो अगर आप चाहो तो इस तरीके से भी डिफाइन कर सकते हो कि isobars, these are the atoms that have different number of protons but but same number of sum of protons and neutrons, कि उनके अंदर जो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का सम होगा वो तो सेम होगा, लेकिन नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कैसे होंगे, डिफरेंट होंगे। कैसे होंगे, डिफरेंट होंगे। जैसे मैंने वहां बताया था ना, वैसे ही मैं यहां भी एक्सप्लेन करूंगा, टेंशन मत लो बिल्कुल, हर चीज एक्सप्लेन करके बताऊंगा मैं आपको। चलिए देख लेते हैं कि सर आप जो कह रहे हैं वो बात सही है कि नहीं है। मैंने कहा ठीक है कर देते हैं, आ जाओ। यहां पर कौन था अपना, एटम्स था, था क्या नहीं। फिर अपन ने क्या लिया था, प्रोटॉन्स। फिर क्या लिया था अपन ने, आ, ए, ए बोले तो एटॉमिक नंबर, और एटॉमिक नंबर क्या होता है सर, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन्स। और यहां पर क्या लिया था अपन ने, न्यूट्रॉन्स लिया था। क्या लिया था, न्यूट्रॉन्स, ठीक है। एटम कौन कौन से हैं सर? सर आर्गन ले लेते हैं 1840 और कैल्शियम ले लेते हैं 2040, ठीक है। अब बताइए सर आर्गन में प्रोटॉन कितने होंगे? तो सर हमने पता है कि आर्गन का एटॉमिक नंबर कितना है, 18 है, और जितना एटॉमिक नंबर होता है वही हमारा क्या होता है, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होते हैं। तो भैया इसके अंदर आ जाएगा 18, और इसके अंदर बात करूं तो भैया कैल्शियम का एटॉमिक नंबर कितना है, 20 है, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन भी कितना आ जाएगा सर, 20 आ जाएगा। फिर उन्होंने बोला सर बताइए एटॉमिक मास क्या होता है, तो एटॉमिक मास तो ऊपर दिया हुआ है, तो भैया इसका एटॉमिक मास 40 है और इसका एटॉमिक मास भी क्या है, 40 है। फिर क्या निकालना है सर, न्यूट्रॉन्स निकालने हैं। क्या निकालना है सर, न्यूट्रॉन्स। तो अभी हमने देखा था सर कि जब पिछला वाला आप isotopes पढ़ा रहे थे तो न्यूट्रॉन में आपने कहा था ए माइनस जेड कर दो, क्या कर दो, ए माइनस जेड कर दो। तो जब आप 40 को 18 से माइनस करेंगे तो आएगा सर कितना, 22। कितना आएगा सर, 22। मतलब number of neutrons in argon is 22। और सर इसके अंदर बात करें तो 40 माइनस 20 कर दोगे कितना आ जाएगा सर, 20 आ जाएगा। मतलब number of neutrons in calcium में कितने होते हैं सर, 20 होते हैं। अब बात को समझना, अब इंपॉर्टेंट बात है, समझिए जरा सर। तो isobars के अंदर ना तो प्रोटॉन सेम होते हैं ना तो न्यूट्रॉन सेम होते हैं। सेम क्या होता है सर, मास नंबर। क्या सेम होता है, मास नंबर। मतलब प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन इनका जो सम होगा वो सेम होगा, ना कि प्रोटॉन सेम होंगे ना कि न्यूट्रॉन सेम होंगे। यह बात हमेशा पता होनी चाहिए, ठीक है, पक्का याद रखेंगे। क्या बोल रहा हूं मैं, फिर से सुनो सर। isobars की जब मैं बात करता हूं तो isobars का मतलब है same atomic mass but different atomic number. और अगर एटॉमिक नंबर डिफरेंट है तो नंबर ऑफ प्रोटॉन भी डिफरेंट होंगे, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन भी डिफरेंट होंगे। सेम क्या होगा, sum of proton sum of neutron, ये सेम होगा भैया।
बात समझ में आ रही है? तो ये चार्ट लिखेंगे, बहुत इजी है। isotopes का जस्ट उल्टा है isobars. सर ये सब पता होना चाहिए, ये छोटी छोटी चीजें आ जाती है पेपर में, फिर अपन ऐसे कान खुजाते हैं और दूसरे की तरफ आए हैं भर के देखते हैं, भाई बता दे। तो भाई बनो ना कि तुम बताओ दूसरे को, है ना। और फिर बढ़िया, जब पेपर नहीं बन रहा तो अपन किसी और को ही देख के मजे ले रहे हैं, हम्म, पेपर में तो आ नहीं रहा मजे। तो भाई तैयारी ऐसी करनी है कि पेपर में मजा आए, कहीं और मजा नहीं लेना है, ठीक है। समझ गए क्या बोल रहा हूं? ठीक है, तो बढ़िया, इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर दिखाता हूं आगे वाला। तो याद आएगा isobars क्या होता है। isobars मतलब जिनका मास नंबर सेम है लेकिन एटॉमिक नंबर अलग है। और isotopes में क्या था, एटॉमिक नंबर सेम था लेकिन मास नंबर अलग था। ठीक है, पक्का, कोई दिक्कत तो नहीं? जल्दी छापो, जल्दी स्क्रीनशॉट मारो फटाक से। चलिए कर लिया नोट डाउन। तो ये खत्म होता है अपना सर isobars. अब कहानी चालू होती है isotones पे। तो क्लियर हुआ, दो टर्म मैंने आपको बता दिए, isotopes क्या होता है, isobars क्या होता है। लेकिन अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जिसका नाम है isotones. अब देखना है कि isotones क्या होते हैं। चलिए सर, तो बहुत इजी है, ये क्या होता है सर बता दीजिए एक बार। तो मैंने कहा अब भी बताते हैं सर, बिल्कुल कोई दिक्कत की बात। देखो क्या होते हैं ये समझते हैं। एटम्स, ठीक है, एटम्स हैविंग, ठीक है, different atomic number and atomic mass but having same number of neutrons are called isotones. क्या कहेंगे सर इनको? isotones. बात समझ रहे हैं क्या बोला अपन ने इनको? isotones. मतलब सर ऐसे एटम्स जिनका ना तो एटॉमिक नंबर सेम है ना तो एटॉमिक मास सेम है, but number of neutron same है। सर क्या सेम है? नंबर ऑफ न्यूट्रॉन सेम है। हमने कहा ठीक है सर, बढ़िया बात है, मतलब बात में दम है कि isotones वो सब्सटेंस होते हैं, वो एटम्स होते हैं, ना तो मास नंबर सेम है ना तो एटॉमिक नंबर सेम है, but number of neutron same है। सर एक बात और बताऊं मैं, ये वाला जो दिख रहा है ना isotones, ये आपको अधिकतर बुक्स में तो मिलेगा भी नहीं, बहुत ज्यादा अंडररेटेड है। लेकिन सर मैंने क्या बोला था, आपको सब चीज पता होनी चाहिए, अपनी जंग टॉपर से है।
अगर टॉपर से है तो भैया तैयारी भी उस जज्बे के साथ होनी चाहिए कि कोई टॉपिक नहीं छोड़ेंगे। और आपसे मैंने कहा है बस बने रहिए, हर एक टॉपिक कवर करवाऊंगा, बोर्ड पे पूरा बताते हुए, समझाते हुए, नोट्स के साथ, ठीक है। तो भैया isotones क्या होते हैं? ऐसे एटम जिनके पास क्या होता है, different atomic number, different atomic masses, बस सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स। अच्छा सर कुछ एग्जांपल है क्या? मैंने कहा हाँ डेफिनेटली एग्जांपल है, बिना एग्जांपल के तो मैं बात ही नहीं करता। थॉम्सन समझ लिया है क्या कि एकदम बस मैं किसी दिन तरबूज खा रहा हूं और मैंने आपको एटम पकड़ा दिया? नहीं भैया, सारी चीज एक्सपेरिमेंट के साथ बताऊंगा आपको, ठीक है। आ जाओ एग्जाम्पल देखते हैं। कार्बन जानते हो? कार्बन, हाँ सर जानते हैं ना, कार्बन शेयर हमारा सिक्स ट्वेल्व। हाँ मैंने कहा एक और जानते होंगे नाइट्रोजन, हाँ सर जानते हैं ना, सेवन फोर्टीन। नहीं मैंने कहा नाइट्रोजन का अपन isotopes लेंगे। isotopes का मतलब याद है ना, same atomic number but different atomic mass. तो मैं लेने वाला हूं थर्टीन वाला। कौन सा सर? थर्टीन। ठीक है सर, आप कह रहे हो तो नाइट्रोजन के दो isotopes होते होंगे तेरह चौदह। हमने कहा ओके ठीक है। तो ऑक्सीजन ले लेते हैं सर, कितना होता है? आठ। हाँ सर आठ सोलह। मैंने कहा नहीं सोलह वाला नहीं, चौदह वाले लेते हैं। सर इसके भी isotopes होते हैं? हाँ ये भी होता है चौदह और सोलह। तो ये इनके isotopes हो जाते हैं, ठीक है। अब ये तीन कंपाउंड्स को देखेंगे आप, सॉरी तीन एटम्स को देखेंगे। कार्बन बेसिक सोलह छह बारह, नाइट्रोजन सात तेरह और ऑक्सीजन आठ चौदह। ये जो नीचे लिखे हैं ये सब इसके क्या है? एटॉमिक नंबर, और ऊपर वाले क्या है सर? Atomic masses. क्या है सर? Atomic masses. चलो आगे बढ़ते हैं, बहुत मजेदार चीज है सर। फिर से इसका कुछ बना लें जिसमें अच्छे तरीके से समझ में आए। मैंने कहा ठीक है बना लेते हैं सर, बढ़िया सा फिर से एक चार्ट तैयार करते हैं, ठीक है ठीक है। अब जरा समझो, यहां पर अपन कार्बन को लेंगे, ठीक है। कार्बन कितना है? सिक्स ट्वेल्व। फिर उसके बाद अपन किसको लेने वाले हैं सर? एक और नाम बताओ, नाइट्रोजन। क्या है सर? सेवन थर्टीन। उधर जगह हो जाती क्या? हो तो जाती, लेकिन चलो इधर बना ही लिया तो अब क्या दिक्कत है, जब बना लिया तो फिर इतना नहीं सोचने का। और अपना नेक्स्ट क्या है सर? ऑक्सीजन आठ और सोलह, ठीक है। अब ध्यान से अगर देखें तो सर थोड़ा सा और काम कर सकते हैं। मैंने कहा क्या? उन्होंने कहा सर इसको उड़ा दो और उसके बाद थोड़ा नीचे से खींचो, हम्म हम्म थोड़ा नीचे से जाने दो, तो आपका ऊपर वाला बड़ा हो जाएगा। मैंने कहा ओके सर ओके, अब बढ़िया है सर, अब शानदार है। इधर लिख लेते हैं एटम्स, है ना, इधर ले लेते हैं, क्या ले ले सर? इधर पे ले लेते हैं number of protons, P positive, जिसको अपन क्या भी बोल सकते हैं, जिसको अपन Z भी बोल सकते हैं। Z बोले तो एटॉमिक नंबर, ये भी बोल सकते हैं। फिर अपन ले लेते हैं यहां पर ए, ए बोले तो एटॉमिक मास है ना, जो कि क्या होता है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, ठीक है। फिर यहां ले लेते हैं नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स, और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कैसे निकालते हैं सर? अभी सीखा था सर आपने, अभी तो सिखाया ए माइनस जेड कर दो। क्या कर दो सर? ए माइनस जेड कर दो। हमने कहा ठीक है, अब बस एक बार पेन चेंज कर लें, अब नहीं करेंगे कुछ भी, अब कुछ भी नहीं करेंगे सर। आ जाओ सर, इसमें बताइए प्रोटॉन कितने हैं, तो सर इसका एटॉमिक नंबर कितना है? सिक्स, तो सर सिक्स हो जाएंगे ना। इसका कितना हो जाएगा? सेवन, मेरे साथ बनाएंगे। ऑक्सीजन का कितना है सर? एट, तो एट हो जाएंगे ना, क्या दिक्कत थी, बिल्कुल इजी। अब एटॉमिक मास बताना है, एटॉमिक मास ऊपर लिखा हुआ है, तो इसका मास हो जाएगा बारह, इसका हो जाएगा सर तेरह, और इसका हो जाएगा सर सोलह। सॉरी फिर गलती हो गई, क्या गलती हो गई सर? सर क्या गलती कर दी आपने? मैंने कहा इन तीनों को लेना था, मैंने ऑक्सीजन दूसरा वाला उठा लिया। देखो ऑक्सीजन कौन सा वाला उठा लिया सर? दूसरा वाला। यहां पर आना है चौदह, चौदह वाला ऑक्सीजन ले रहे हैं ना अपन, तो जब चौदह में से आठ जाएगा तो अगर देखा जाए तो इधर पे भी गलत लिख दिया मैंने, तो इधर भी कितना आना चाहिए? चौदह। क्यों? क्योंकि सर एटॉमिक मास इधर पे फोर्टीन है, आपने सोलह क्यों लिख दिया था? क्योंकि आप ओरिजिनल वाले ऑक्सीजन को देखने लगे। सर क्या ये डुप्लीकेट है? नहीं सर डुप्लीकेट नहीं है, ओरिजिनल इसलिए बोला क्योंकि मार्केट में वो वाला ऑक्सीजन ज्यादा चलता है, वो अबंडेंस में ज्यादा है। बाकी ये भी ओरिजिनल है, ये मत बोलना ये फेक है, वो ओरिजिनल है, प्लीज। चलो अब सर अब बताइए नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स, क्योंकि हमने तो देखा सारे प्रोटॉन अलग आ रहे हैं, मतलब एटॉमिक नंबर भी अलग है, एटॉमिक मास भी अलग है, लेकिन सर डेफिनेशन में आपने लिखा कि नंबर ऑफ न्यूट्रॉन सेम होते हैं, तो वो चेक कर लेते हैं। अच्छा नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कैसे निकालते हो सर? सर भाई बहुत इजी था, ए माइनस जेड। तो भैया ए माइनस जेड मतलब इसको इससे माइनस कर देंगे, तो बारह में से छह गया कितना बचेगा सर? तेरह में से सात गया कितना बचेगा? चौदह में से आठ गया कितना बचेगा? अगर आप ध्यान से देखो तो सर तीनों केस में नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कैसे आ गए? सेम आ गए। अब बताओ, तो यही कहलाता है isotones, मतलब ऐसे एटम्स जिनका एटॉमिक नंबर भी अलग है, जिनका एटॉमिक मास भी अलग है, but number of neutrons remains same. इस तरीके के चीज को कहा जाता है isotones. क्या कहा जाता है? isotones. सबसे पहले पढ़ाया था isotopes, same atomic number but different atomic mass. फिर पढ़ाया था isobar, same atomic mass but different atomic number. फिर पढ़ाया isotones, दोनों ही सेम नहीं है, एटॉमिक नंबर भी सेम नहीं है, एटॉमिक मास भी सेम नहीं है। क्या सेम है? Same number of neutrons. क्या सेम है sir? Same number of neutrons. Clear हुई यहां तक बात? फटाफट इसको नोट डाउन करेंगे। ये चीज और समझाई मैंने, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, isotones. जल्दी नोट डाउन करिए, जल्दी।
चलिए नोट डाउन कर लिया, कोई दिक्कत तो नहीं। चलिए तो रिमूव करते हैं सर और बढ़ते हैं आगे। Last term, last term sir iso electrons. अब सर ये क्या है, ये क्या बोल दिया, आइसो इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, ये आइसो इलेक्ट्रॉन क्या है सर बताइए। तो मैंने कहा बहुत इजी है, पहले डिफाइन करूंगा फिर आपको समझाता हूं क्या होता है, ठीक है। चलो, species, species having, having same number of electrons, same number of electrons, species having same number of electrons are called, are called isoelectrons, isoelectrons, ये होते हैं आपके isoelectrons. Species having same number of electrons are called isoelectrons, ठीक है सर। और कुछ वार्तालाप इसके बारे में? मैंने कहा अरे बहुत कुछ है सर, बहुत कुछ है। पहली बात तो सर जी आप अभी तक सबको एटम एटम कह रहे थे, आपने इस बार स्पीशीज वर्ड क्यों ऐड किया? मैंने कहा सर क्यों, क्योंकि जो एटम है इस बार आइसो इलेक्ट्रॉन्स का जो दायरा होगा वो एटम्स तक सीमित नहीं होगा, उसमें आयंस भी आएंगे। कौन आएंगे? आयंस भी आएंगे। तो या तो मैं ऐसा लिखता एटम ऑब्लिक आयंस, इससे अच्छा मैंने वर्ड यूज कर दिया स्पीशीज। वो सारे स्पीशीज जिनमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अगर सेम है तो उनको एक दूसरे का क्या कहेंगे? आइसो इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। या उनको यह भी कह सकते हैं isoelectronic स्पीशीज। क्या कह सकते हैं उनको सर? Isoelectronic स्पीशीज, ये भी आप बोल सकते हो, ठीक है। isoelectronic स्पीशीज, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, पक्का क्लियर करें, आगे बढ़ें। चलो अब सर कैसे बताएंगे इसको? मैंने कहा बहुत इजी है सर, जरा एक एग्जांपल देखना फिर समझोगे। आप सर नियॉन को जानते होंगे, नियॉन को जानते हैं? नियॉन का अगर देखें तो आप एटॉमिक नंबर 10 होता है, एटॉमिक नंबर 10 होता है, that means उसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अगर वो न्यूट्रल अवस्था में है तो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स होंगे कितने सर? 10। कितने होंगे? 10, और जो उतने ही होते हैं। अगर आप उसके बाद बात करें सोडियम की, सोडियम प्लस, फिर अगर आप बात करें तो मैग्नीशियम 2 प्लस, ये आयंस लिख रहा हूं सर, फिर लिख रहा हूं एल्यूमिनियम प्लस 3, ठीक है। इधर पीछे अगर आऊं तो फ्लोरीन माइनस, और ऑक्सीजन माइनस टू और इधर पे नाइट्रोजन माइनस थ्री। ये दिख रहा है, कई सारे आयंस मैंने आपको यहां पे बताए, कई सारे, देखो कितने सारे दिख रहे हैं। नाइट्रोजन पे माइनस थ्री, ऑक्सीजन पे माइनस टू, फ्लोरीन पे माइनस, नियॉन, सोडियम पे प्लस, मैग्नीशियम पे टू प्लस, एल्यूमिनियम पे थ्री प्लस। अब जरा ध्यान से देखिएगा सर, सर इसमें न्यूट्रल अवस्था में सिर्फ एक ही दिख रहा है और कौन दिख रहा है? नियॉन। बाकी सब अगर आप देखें तो न्यूट्रल नहीं है, किसी ना किसी ने कुछ ना कुछ इलेक्ट्रॉन का गेन किया है तभी उन पे कोई ना कोई चार्जेस दिख रहा है या फिर लूज किया है। सोडियम पे प्लस दिख रहा है, मैग्नीशियम पे प्लस टू दिख रहा है, एल्यूमिनियम पे थ्री प्लस दिख रहा है, नाइट्रोजन पे माइनस थ्री, ऑक्सीजन पे माइनस टू और अपना फ्लोरीन पे माइनस, मतलब इनने कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉन का लेन देन किया हुआ है। जरा नाइट्रोजन को लेके आओ सर। सर हम नाइट्रोजन के बारे में जानते हैं, नाइट्रोजन का जो एटॉमिक नंबर होता है वो सेवन होता है और मास नंबर उसका फोर्टीन होता है, होता है क्या नहीं? और सर हमने पढ़ा ये नीचे वाला एटॉमिक नंबर होता है, अगर ये एटॉमिक नंबर होता है that means ये एटॉमिक नंबर होगा नंबर ऑफ प्रोटॉन और number of electron. That means कि इसके अंदर सात प्रोटॉन होंगे और सात इलेक्ट्रॉन होंगे। अगर ये न्यूट्रल अवस्था में है और मैंने कहा अभी कोई चार्जेस नहीं है तो पक्का ये न्यूट्रल अवस्था में है और इसके पास सात प्रोटॉन है और सात इलेक्ट्रॉन है। मुझे सिर्फ इलेक्ट्रॉन से मतलब था। कितने इलेक्ट्रॉन है सर इसके पास? सात। लेकिन अगर आप यहां पर ध्यान से देखो तो इसने के ऊपर चार्ज है माइनस थ्री। क्या है सर? Minus three. जब भी कोई एक एटम, न्यूट्रल एटम, एक इलेक्ट्रॉन का गेन करता है, क्या करता है सर? एक इलेक्ट्रॉन का गेन। जब भी इलेक्ट्रॉन का गेन होता है, जब भी कोई भी एटम इलेक्ट्रॉन का गेन करता है तो उसके ऊपर आता है सर नेगेटिव चार्ज। कौन सा चार्ज आता है? Negative charge. That means अगर कोई इलेक्ट्रॉन लेगा तो उसके ऊपर कौन सा चार्ज आएगा? Negative charge. और कितना नेगेटिव आएगा? Minus one. लेकिन अगर आप यहां देखें तो इसने कितने इलेक्ट्रॉन लिए होंगे सर? इस पे तो माइनस थ्री चार्ज है। एक इलेक्ट्रॉन लेने पे माइनस वन आता है तो तीन इलेक्ट्रॉन लेने पे माइनस थ्री आएंगे। मतलब इसने तीन इलेक्ट्रॉन गेन कर लिए। उसके पास ऑलरेडी सात इलेक्ट्रॉन थे लेकिन तीन इलेक्ट्रॉन का गेन कर लिया तो उसके पास अब टोटल इलेक्ट्रॉन हो गए हैं कितने सर? दस। मतलब n minus three में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो कितने हैं सर? टेन। कितने हैं सर? टेन। इतनी बात क्लियर हुई, पक्की बात। ये बात याद रखना, जब भी कोई इलेक्ट्रॉन गेन करता है तो उस पर कौन सा चार्ज आता है? Negative charge. एक इलेक्ट्रॉन लेगा माइनस वन, दो इलेक्ट्रॉन लेगा माइनस टू, तीन लेगा माइनस थ्री, लेते चले जा रहे हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब आता है ऑक्सीजन की बारी। किसकी बारी सर? ऑक्सीजन की।
चलिए तो अब आ जाते हैं अपन किसको लेके, ऑक्सीजन को। ये रहा ऑक्सीजन। अगर ऑक्सीजन के बारे में आप जानते हो तो भैया ऑक्सीजन होता है अपना 8 और ऊपर होता है 16, होता है कि नहीं? अगर आप ध्यान से देखो तो भैया 8 क्या है, एटॉमिक नंबर है ऑक्सीजन का। अगर एटॉमिक नंबर 8 है तो उसके पास नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी कितने होंगे, 8 होंगे। अगर वो कौन सी अवस्था में है, न्यूट्रल अवस्था में है, तो मैंने कहा हाँ भैया अभी वो न्यूट्रल है, लेकिन उसके ऊपर आप देखो कितना चार्ज है, माइनस टू चार्ज है। मतलब सर उसने भी ऑक्सीजन का गेन किया है, क्यों? क्योंकि आपने अभी बताया कोई भी इलेक्ट्रॉन का गेन करता है तो उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आता है, और अगर एक इलेक्ट्रॉन लेगा तो माइनस वन, दो इलेक्ट्रॉन लेगा तो माइनस टू। भाई के ऊपर माइनस टू है, that means उसने दो इलेक्ट्रॉन ले लिए। उसके पास ऑलरेडी कितने इलेक्ट्रॉन थे, 8, दो और ले लिए तो फिर से कितने हो गए सर, 10। मतलब इस ऑक्सीजन माइनस टू आयन पे भी कितने इलेक्ट्रॉन हो गए सर, 10 हो गए। कितने हो गए सर, 10 हो गए। हमने कहा ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आगे बढ़ते हैं। चलो ऑक्सीजन के बाद अपन फ्लोरीन की बात करते हैं। फ्लोरीन 9 19। फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना दिख रहा है सर, 9 दिख रहा है। मतलब number of electron number of proton कितने होंगे, 9 होंगे। फ्लोरीन के ऊपर चार्ज क्या दिख रहा है सर, एक माइनस सर, एक माइनस मतलब उसने एक इलेक्ट्रॉन गेन किया, एक इलेक्ट्रॉन गेन किया तो 9 प्लस 1 कितना होता है, 10। That means इसके पास भी कितने इलेक्ट्रॉन है सर, 10। आगे बढ़ते हैं, फिर बारी आती है किसकी, नियॉन की। किसकी बारी आती है, नियॉन की। नियॉन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 10। मास नंबर छोड़िए, हमें इसी से मतलब है। तो एटॉमिक नंबर अगर 10 है तो भैया सिंपल सी बात है, इसके पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, 10 होंगे। और दूसरी बात सर, न्यूट्रल अवस्था में उसके पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं सर, 10 है। तो एक बात बताइए सर, क्या उसके ऊपर कोई चार्ज है? अगर उसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है, ना पॉजिटिव ना नेगेटिव, तो उसने ना किसी को इलेक्ट्रॉन दिया है ना किसी से इलेक्ट्रॉन लिया है। मतलब उसके पास जो थे वही है, ना किसी का छुड़ाता है ना किसी से देता है, ठीक है, ना किसी से कनेक्शन जोड़ता है ना किसी से कनेक्शन तोड़ता है। तो भैया कितने हो गए, 10। सोडियम भाई से मिलो, सोडियम भाई से मिलो। सोडियम भाई का एटॉमिक नंबर होता है 11। तो भैया number of proton number of electron कितने हो जाएंगे, 11। लेकिन अब बारी आती है पॉजिटिव साइन की। किसकी बारी आती है, पॉजिटिव साइन की। तो फिर से आओ ऊपर, फिर से आओ। तो जब भी इलेक्ट्रॉन का लॉस होता है, क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का लॉस, तब चार्ज आता है सर पॉजिटिव चार्ज। तब कौन सा चार्ज आता है, पॉजिटिव चार्ज।
ठीक है, जब इलेक्ट्रॉन का गेन होता है तो नेगेटिव चार्ज, और लॉस कर दिया तो कौन सा चार्ज आता है? Positive charge. तो भाई अगर आपने एक इलेक्ट्रॉन लूज किया तो आपके ऊपर कितना चार्ज आएगा? Plus one. अगर दो इलेक्ट्रॉन लूज कर दिए तो कितना आ जाएगा? Plus two. अगर तीन इलेक्ट्रॉन कर दिए तो कितना आ जाएगा? Plus three. Sodium पे कितना दिख रहा है सर? प्लस वन दिख रहा है। That means उसने एक इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिया, मतलब थे ग्यारह, एक दे दिया तो कितने हो गए सर? सर फिर से टेन हो गए, मतलब यहां पे भी कितने इलेक्ट्रॉन है सर अब? टेन। आओ जरा मैग्नीशियम के पास, मैग्नीशियम के पास आओ। मैग्नीशियम का कितना होता है? बारह। That means number of electron भी बारह अगर न्यूट्रल है तो। और सर यहां तो टू प्लस लिखा है, टू प्लस कब आता है? जब दो इलेक्ट्रॉन का लॉस कर दिया, मतलब दो इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिया तो माइनस टू और इक्वल्स टू कितना हो जाएगा? Ten. That means magnesium two plus में भी कितने आ गए सर? टेन। अब बारी आती है एल्यूमिनियम की। अगर एल्यूमिनियम की बात करें तो एल्यूमिनियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है? Thirteen. That means number of proton and number of electron is thirteen in neutral atom. लेकिन सर देखो उसके ऊपर क्या चमक रहा है सर, प्लस थ्री, प्लस थ्री का मतलब तीन इलेक्ट्रॉन गए, तीन गए तो बचे कितने? दस। मतलब इसके ऊपर भी कितने इलेक्ट्रॉन बचे हुए हैं? दस बचे। कितने बचे हैं? दस। कहानी का समापन। अब कहानी को देखते हैं। तो अगर ध्यान से देखें तो सर कुछ इलेक्ट्रॉन ने, आ, कुछ स्पीशीज, कुछ एटम ने इलेक्ट्रॉन का गेन किया तो नेगेटिव चार्ज, कुछ ने नहीं किया, ना लेन देन किया, और कुछ ने इलेक्ट्रॉन का लॉस किया तो पॉजिटिव चार्ज। ऐसे मैंने छह सात स्पीशीज को कंपेयर किया और देखा तो सबके पास एक जैसे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पाए गए, मतलब सबके पास थे सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। और अगर इन सबके पास सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स थे तो इन्हीं को कहा जाएगा isoelectronic स्पीशीज। क्या कहा जाएगा इनको? Isoelectronic species. बात समझ पा रहे हैं? ऐसे एटम या ऐसे आयंस जिनके पास इलेक्ट्रॉन लेन देन करने के बाद या न्यूट्रल अवस्था में होने के बाद अगर सेम नंबर ऑफ क्या मिल जाए, सेम नंबर ऑफ क्या मिल जाए सर, न्यूट्रॉन्स, और अगर उनका एटॉमिक नंबर या एटॉमिक मास दोनों अलग है तो उन तरीके को क्या कहा जाता है सर, isoelectronic स्पीशीज। क्या कहा जाता है सर, isoelectronic स्पीशीज। एक बार नोट डाउन करो फिर और बात करता हूं थोड़ा जल्दी, फटाक से स्क्रीनशॉट मारो जल्दी।
चलिए सर नोट डाउन हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं, तीन उंगली फेल ली, फटाक से स्क्रीनशॉट ले लिया। तो ये था सर isoelectronic स्पीशीज। मतलब बस आपको क्या देखना है सर कि वो जो भी स्पीशीज है, वो जो भी एटम्स दिया है जिन पे कोई चार्जेस हैं, उनके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होने चाहिए सर, सेम। अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम है आपका काम हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो इन तरीके के स्पीशीज को क्या कहा जाता है, isoelectronic स्पीशीज। क्या कहा जाता है सर, isoelectronic स्पीशीज। क्लियर हुआ यहां तक? पक्का? हटा दो, कोई दिक्कत तो नहीं। तो सर यही थे जो आज चार टर्म्स मुझे पढ़ाने थे। क्या क्या पढ़ाया? Isotopes, same atomic number but different atomic masses, isobars, same atomic masses but different atomic number, isotones, different atomic mass, different atomic number but same number of neutrons, isoelectrons, species having same number of electrons is known as isoelectronic species. तो सर जो रदरफोर्ड ने मास नंबर और मास के बारे में, एटॉमिक नंबर के बारे में बातचीत करी थी, उसी के बिहाफ में ये चार टाइप के नंबर्स भी मेरे को आपको बताने थे, तो मैंने आपको बता दिए। अब कल रात को आठ बजे फिर से एक सरप्राइज आएगा जिसमें यह देखेंगे कि रदरफोर्ड की गलतियां क्या थी जिसके वजह से भाई का वेल्ड एक्सप्लेन, वेल्ड एक्सपेरिमेंटल करा हुआ एक्सपेरिमेंट जिसका नाम था गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट, उसको रिजेक्ट कर दिया। क्या दिक्कतें आई जो उसको फिर उठा के फेंकने की तैयारी करी। लेकिन ये नहीं है, भाई का नाम इसलिए मार्केट में था क्योंकि सर जो न्यूक्लियस की डिस्कवरी थी वो आज भी सही है कि सर बीच में एक हैवीली चार्ज पार्टिकल रखा है जिसका चार्ज प्लस है, जिसके अंदर प्रोटॉन समाये हुए हैं, न्यूट्रॉन समाये हुए हैं, उसका नामकरण किया था सर न्यूक्लियस। हर एक एटम जो इस दुनिया में पाया जाएगा उसके सेंटर में रिजिड मास होगा जिसमें पूरे एटम का भार होगा, जिसके अंदर पॉजिटिवली चार्ज मटेरियल होगा जिसका नाम प्रोटॉन है, उसी को कहा जाता है न्यूक्लियस। जो किसने बताया सर? रदरफोर्ड ने। तो ऐसे हल्के में नहीं लेना, भाई की बेइज्जती होने वाली है, लेकिन फिर भी ये मत समझना कि एह, ऐसा नहीं है। काम था नोबेल प्राइज है सर, नोबेल प्राइज मिला है, मान रखिए उनके वर्चस्व के लिए 104 नंबर को रदरफोर्डियम बोल दिया गया, तो आप मानिए उनको, उनका लोहा भी मानना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि हवा में बात हो गई, जब कोई नहीं बता पा रहा था तब वो कोई चीज बता रहे हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो I hope ये चारों चीजें आपको क्लियर हुई होगी, isotopes, isobars, आइसोइलेक्ट्रॉन्स और Isotones. क्लियर हुआ पक्का? कोई दिक्कत तो नहीं? और अगर कोई दिक्कत आ रही है तो सर बता दीजिए जरा कमेंट सेक्शन में। आज प्रेजेंट वाला लुक नहीं आया तो एक बार प्रेजेंट हो जाए, एक बार हो जाए सर कि कौन-कौन बैठा था पूरी क्लास में और मजेदार क्लास रही है कि नहीं, एक बार लिख दो सर कमेंट सेक्शन में, आज मजा आ जाए थोड़ा, हमें भी तो देखिए कितने लोग एंजॉय कर रहे हैं, ठीक है। तो बस अगर मजा आ रहा है तो बने रहिए ऐसे ही बढ़िया से बढ़िया लेक्चर्स के लिए, बेहतरीन कंसेप्ट के साथ। जितना हो सकेगा उतना क्लियर करूंगा, उतना डीप में जाके बताऊंगा जितना आप चाहते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ और Magnet Brains के साथ, जहां पर आपको प्रोवाइड होती है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। यूट्यूब पे तो आप मजे ले ही रहे हैं, सारे पढ़ाई के मजे मिल रहे हैं आपको विदाउट एनी कोई दिक्कत। अगर आप चाहें तो Magnet Brains की वेबसाइट पे जाके भी ये सारी चीजें कर सकते हैं, प्लेलिस्ट के फॉर्म में आपको सब मिल जाएगा। बढ़िया पढ़ाई करिए विदाउट एनी एड। अगर आप चाहें तो मोबाइल ऐप के थ्रू भी एक्सेस कर सकते हैं, वहां पे भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। बाकी आप जान ही रहे हैं हमारे टॉपर्स, और मैंने आपको जैसा कहा था कि आप लोग के नाम आने चाहिए, नहीं तो सोच लेना वहीं आके दो तीन दे दूंगा, क्योंकि Magnet Brains बहुत मेहनत कर रहा है, हम लोग काफी मेहनत कर रहे हैं। अब बस आपकी बारी, आप और मेहनत कर दो सर, रंग ला देंगे, होली होली हो जाएगी, ठीक है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आप लोग के लिए Magnet Brains ने टॉप कोर्सेज लेके आया है, जैसे कि आपके अगर बात करूं मैं इंग्लिश मीडियम में तो सीबीएसई जो मैं आपको पढ़ाता ही हूं क्लास 11 की Chemistry, बाकी भी चल रही है उनको भी पढ़ते चलिए। साथ ही साथ स्पोकन इंग्लिश, सीयूटी, एनटीएसई, ओलंपियाड जैसे कोर्सेज सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। बाकी आप जानते हैं Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल भी है जो भी सीबीएसई पढ़ाता है, एमपी बोर्ड, बिहार बोर्ड और यूपी बोर्ड जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं सिर्फ आपके लिए। तो सर बने रहिए, जुड़े रहिए और बस लगे रहिए, और साथ ही साथ सर पढ़ते रहिए, क्योंकि हमारा उद्देश्य यही है कि आप पढ़ेंगे तो हमें भी मजा आने वाला है, ठीक है। तो मिलते हैं कब? कल रात को 8 बजे। बात होनी है रदरफोर्ड की, सर बिल्कुल मिस नहीं करेंगे, पहले से आगे बढ़ जाएंगे लेकिन लेट नहीं होगा कोई, पक्का। चलिए ओके, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.